वीडियो को सकेंड भर भी छोड़ा तो फिर मत कहना कि हमने समझा नहीं इसलिए पूरी तरह से समझना हो तो वीडियो को इंड तक देखना ही होगा बीच में छोड़ा तो फिर हमारी जबाब देई नहीं है तो इसलिए अंत तक देखो और पूरी कलास का लाब भलो अभी तक हमारे द्वाडा बनाएगे तीन वीडियो को नहीं देखा है तो लेक्चर फर्ष्ट से देखो ताकि आपको कोई भी सवा और कोई भी परिभासा समझने में कोई दिक्कत नहीं हो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ प्ले लिस्ट का लिंक मिलेगा और आप 11 के सकते हो यहां पर आपको संपूर्ण त्यारी मिलेगी तो चलिए आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इंटर्वाल्स के बारे में कि इंटर्वाल्स एज सबसेट्स ओप आर आर के उपसमुचियों के रूप में अंतरा अब आप लोग कापी कलम को खोल लो और लिखते जाओ क्योंकि यह आपकी संपूर्ण क्लास है जैसे यहां पर जैसे हम लिखते जाते हैं वीडियो को रोक दिजिए और आप अपने कापी पर लिखते के आर के उपसमुचियों के रूप में अंतरा अब देखों इनका हिंदी यही हुआ अब इनका आप परिभासा जान लिजिए उसके बाद इसके हम टाइप्स को भी जानेंगे देखिए परिभासा क्या है कि लेट ए ए एंड बी आर टू रियल नमबर्स एंड ए लेस दन बी यहां पर देखिए माना कि ए और बी दो वास्तिक संख्याएं हैं और ए लेस दन बी यह है बी से क्या है छोटा है तब देखिए आर के हम चार सब सेट्स को दिफाइंड करते हैं जो अंतराल कहलाते हैं तो देखिए यदि ए और बी दो वास्तिक संख्याएं हो आप लोग हिंदी में अपने कापी में लिखिए यदि ए और बी दो वास्तिक संख्याएं हो ए बी से छोटी हो तो आर के आर मतलब हो गया रियल नंबर्स यानि वास्तिक संख्याएं के चार सब सेट्स चार उपसमुचियों को हम क्या करते हैं परिभासित करते हैं इंटड़ा परकार के होते हैं यानि इंटड़ो चारइपरकार के होते हैं का पहला परकार होता है और हिंदी इनका होता है बंद अंतरा या एक हिंदी और इनका होता है सम्विरित अंतराल किसको हम बोलते हैं तो देखिए अब देखिए आप लोग क्या बोलते हैं वो मेरे क्लोज है क्लोज मतलब क्या हो गया नजदी की मामला सबसे अर्थ हो गया नजदी की तो यहां पर भी वही चीज है यानि एनज़ दिखिए यानि जिसमें close interval लग जाएगा तो उस संख्या को भी हम उठाएंगे परिभासा को हम जान लेते हैं कि इनका परिभासा क्या है आप लोग कापी को खोलिए और लिखते चलिए जैसा हम board पर लिखेंगे अगर आप लोग पीछे छुड़ जाते हैं तो वीडियो को रोख दिजिए तब परिभासा को उतार लिखिए तो देखिए इसे इसे ए भी यहाँ पर देख सकते हैं बंध अंतराल ए भी से सुचीप किया जाता है जो निम्न परकार परिभासित होता है अब यहाँ आप देख लिजिए आप बरी कोस्ट आप देख रहे हैं कि जो लागा देते हैं यही क्या है कलोज इंटर्वल बंध यानि कामरा क्या कि बंध कर दिये देखिए यह समझ लिजिए कि यह क्या है दरवाजा है इनको हम क्या किये बंद कर दिए तो यहां पर देख लिए यह क्या होगा है फाटक यह दरव से क्या किये बंद कर दिए यहीं आपका क्या होता है closed interval a b इनको हम बोलते हैं तो देखिए यह किस परकार से परिभासित होता है जैसे यहाँ पर रहेगा closed interval a b closed interval क्या रहेगा a b रहेगा अब देखो तो इनको हम लिखेंगे ऐसे middle bracket ले लना है और यहाँ पर एक 84 x ले लेंगे एक 84 x इस कारतों गया कि x मतलब a और b की बीच में वह मान आएगा कौन सा मान आएगा इस परकार से तो देखिए यहाँ पर a और b दो संख्या है ना a और b तो x यहाँ पर ले लिए और ऐसे b बढ़ाबर यह से बढ़ाबर कभी चिन लगा देना है अब देखिए इनको क्या कैसे परहेंगे इनको जो है आप कैसे परहेंगे तो देखिए x greater equal to a less equal to b यानि x जो है a से बढ़ा यह बढ़ाबर लेकिन b से छोटा यह बढ़ाबर है ऐसे हम परहेंगे तो देखिए अभी इस परकार के हम defined किये हैं उतना समझ में नहीं आया होगा लेकिन जब हम example लेंगे तो आपके mind में ही बेठ जाएगा अब देखिए एक example हम ले लेते हैं जैसे यहाँ पर हम ले लेते हैं यह के अस्थान पर हम ले लेते हैं दो b के अस्थान पर हम क्या ले लेते हैं पॉंच ले लेते हैं, ऐसे ले लिए, ऐसे कीजिए, और X, मतलब X ले लिए ना, X का मतलब X हो गया कि 2 और 5 के बीच में, यानि 2 से लेकर के 5 तक में, हम कौन सब संध्या लेंगे, यानि वह X का मान होता है, तो देखिए, जैसे 2 और 5 ले लिए, तो ऐसे सॉच डेट है, तो यहां पर सॉच डेट देजिए, यह, एक है स्थम पर क्या है, 2 है, यहां पर ऐसे 2 रख देंगे, इनको जब हम आप संध्या के रूप में लिखेंगे, क्या सब संध्या है होगी, अब देखिए, इसको हम रोस्टर फॉर्म में लिखते हैं तो इसका अर्थ क्या हो गया कि X का जो मान है 2 से लेकर के कहां तक होगा 5 तक X का मान अब जो है 2 से लेकर के 5 तक होगा यानि 2, 3, 4, 5 लिख देजिए हो गया एक एक्जामपल और ले लेते हैं जिसे हम एक और चार ले लेते हैं इसको क्या लिखेंगे एक, दो, तीन, चार हो गया तो यही कुलोजड इंटर्वल है यानि उस संख्यां से उठाते हैं अगर एभी है तो एभी को भी सम्मिलित करना पड़ेगा और से लिख देगे दूपांस है तो देखिए दूपांस को भी हम सम्मिलित किये और जो रेस्ट इस बीच में संख्यां आया उनको भी हम लिखती है तो यह किस परकार से हो गया अब देखिए इनको हम संख्यां रेखा पर हम किस परकार से निरूपित करते हैं तो संख्यां रेखा पर संख्यां रेखा पर अब ऐसा नहीं की कलास में आये हैं तो आप लोग उतारिए नहीं यह कुछ लड़किया बातकित्वी कर रहे हैं देखो सभी गवां घर से आ जाता है एकदम नहीं कहता है कि पंक्खा चल रायकि कुड रहा है ऐसा ही कम तुम लोग कर रहे हूँ इसा नहीं करना है तो इसे उतारते चलिए देखिए एक संख्यां रेखा पर कॉड़ा है तो एसे एक रेखा किची है इंटर्भल है तो इंटर पर ऑट पर इंटर्वा गिए हैं इनको यहीं ओगया कि इनको संख्या रहा पर दर्फा कि यहें इनको आप लोग समझ चुके हैं आप चलिए हम दूसरे इंटर्वल को हो रेखिए इंटर्वल में इसका दूसरा परकार होता है को परिवासा को याद कर लिए और उसी से आप सभी परिवासा को याद कर सकते हैं थोड़ा ममन चंजिंग करना होगा इसमें क्या करना होगा इसे यहाँ पर लिख दिजिए इसे उसमें भी इसे लिखेते अब देखिए क्या किया थे कि दोनों और बरी कोस्ट दे दिये थे लेकिन इसमें चोटी कोस्ट देना है कुलोज में हम बरी कोस्ट दिये लेकिन ओपेंड में छोटी कोस्ट देना तो यहां पर A B A B या अब बरी कोस्ट को उल्टा दिजिए वही क्या हो गया ओपेंड हो गया यानि आपने दर्वाजा को खोल दिया A, B ऐसे तो देखिए अगर आप बरी कोस्ट को पलट देते हैं तो वह छोटी कोस्ट हो जाता है यानि दर्वाजा खुल गया यह हो गया या छोटी कोस्ट देकिनको दो परकार से हम सुचित कर सकते हैं यानि ओपेन इंटर्वल ए भी या यह भी ओपेन इंटर्वल ए भी एक ही चीज़ हुआ तो लिखने का इत्तारीका हुआ से सुचित किया जाता है जो नेवल प्रकार परिभासित होता है अब यहां पर जीज़ क्या करना है कि बदल देना देखें ए भी छोटी पोस्ट में ल पर दिख सकते हैं आप दूखी देखें यह ओपेन इंटर्वल है इसमें एवोड भी समिलित नहीं होगा इसलिए यह जो यहां पर बराबर का चीन होता है इनको हटा देना धीश्य बराबर का चीन सिर्फ क्लोज इसमें लगता है उधर ही लगेगा यानि क्लोज में ही बरा तो मान के चलो कि वहां तक है, वहां तक हम लेंगे, अगर सीमा एकदम खुला है, एकदम अनंत तक समझ रहे हो, तो वहां तक हो सकते हो कभी नहीं, अगर खुला है, तो थोड़ा सा, जो है कि जैसे मान कि यहां बॉंटरी दे दिया, मा कां अंदेर हो, तो सटाकी दे दोगे, अगर वेसे खुला है, गिरे नहीं हो, तो उसे यह कहाँ इधर करके ही न दोगे, तो वही चीज है, कि ओपेर में जो है कि इक्वाल टू नहीं रहेगा, क्लोईट में इक्वाल टू लगा रहता है, इन चीज को धियान दखिए, तो यह जो है इस परकार से परिवासित होता है इसको पढ़ेंगे कैसे, देखिए, एक्स सष्ट डेट, और यहाँ पर एक्स गरेटर देन ए, लेस देन बी, पहलेंगे, एक्स जो है, एसे बड़ा है, लेकिन बी से क्या है? चोटा है, इसे हिंदी म ही पढ़ेंगे, चलिए, यह तो इस परकार से परिवासित हुआ, आप लोग अपने काउपी पर लिखिया और वीडियो को रोक दिए अब इधामपल लेते हैं माईड में बैट जाएगा देखिए एकंपल हम ले लेते हैं तो देखो एकंपल हम चाहए ले सकते हैं यहां पर एक और हम 4 ले लिए एक और 4 ले लिए या ऐसे भी हम लिख सकते हैं इनको अब देखिए यह कोस्ट है मिलल रेकेट दे दिए X है, X दे दिए 1 एक तर यहां पर 1 है 1 देंगे X देंगे, यह चार है यहां पर 4 दे दिए अब देखिए क्या लिख सकते हैं तो इसका आरत हुआ कि X का बुमान होगा X से ज़्यादा होगा लेकिन 4 से कम होगा तो X से ज़्यादा यानि क्या होगिया? 2, 3 अब देखिए 4 से कम तो 4 तक तो ले नहीं सकते सिर्फ 2 और 3 भराएगा यानि एक और 4 रहेगा तो एक और 4 को चार देना है इस बीच में जो संख्याँ आएगा उनको लिखना है यानि एक और 4 की बीच में जो संख्याँ आएगा उनको लिखना है अगर equal to लगा रहे है तो एक से लेकर के संख्याँ कहा तक होगा 4 तक होगा जैसा कि पहले आपने देखा एक एक एक्जामपल हम और ले लेते हैं यह एक्जामपल फर्स्ट हो गया था यह एक्जामपल दो तो देखिए इसमा हम क्या लेते हैं मैनस दो और यह पलस दो ले लिए अब इनको हमको लिखना है तो देखिए जैसे एक चार लिए ना तो एक चार को क्या किए चांड दिये इसे बीच का संख्या लिए तो उसी परकार से मैनस दू और दू लेंगे ना इनको चांड देंगे इनके बीच के संख्या लेंगे तो मैनस दू को चांड लेंगे यानि मैनस दो से ज्यादा लेंगे तो मैनस दो से ज्यादा होता है मैनस से मैनस अप वाले संक्याUNG में उल्टा फुछना है मैनस एk हो गया जीरो हो गया 1 2 अब देखिए 2 से चोटण ही होणा चाहिए 2 तक महीय लेगे यह तक लेगा वह गया अब देखिए इसको हम संक्या रेखा पर कैसे हम बढ़ाएंगे संक्या रेखा पर तो एक संख्यां रेखा की देते हैं ऐसे करके यह संख्या रेखा हो गया यह हो गया यह भी हो गया अब इस बीच का संख्यां लेते हैं इसको गाड़ा कर देना है अब देखिए तो ओपेन है न खुलान है तो आप जो है कि इस ग्याप को ने भर सकते हैं खुला छोड़ दीजिए खुलान तरा हो गया तो शलिए अब जो है कि हम इसके तीसरे परकार को हम जानते हैं इंटर्वल के तीसरे परकार जो अब लेकिन का तीसरे परकार क्लोजड ओपेन क्लोजड ओपेन कापी पर तो लिखते हैं ही चलिए क्लोजड मतलब क्या हो गया बंद ओपेन मतलब फुला अंतरा बंद खुला अंतरा अब देखिए बंद खुला अंतरा पहले बंद है अब आद में बुलो क्या है खुला है न पहले क्या है बंद है अब बाद में खुला तो देखिए इसे बंद का मतलब क्या हो गया बरी कोस्ट बो से बंद वो मतलब बरी ऐसे बड़ी कोस्ट में ये ले लिए तो छोटी कोस्ट यही हो गया बंद खोला अंतरा बंद खोला यानि बंद हो फिर खोला yaha यह रहेगा ह인데 शोटी कोस्ट को हम बताएं न कि दरवाजा को खोल दाजिए हो गया छोटी कोस्ट यानि बरी कोस्ट को उल्टा लिख दिजिए छोटी कोस्ट हो गया ऐसे भी करेंगे ऐसे कर दिजिए अब देखिए यहाँ पर आपको interval परना है लेकिन सम्झाने के लिए हम आपको बता रहे है से सुचित किया जाता है जो नेमन परकार से परिभासित होता है तो देखिए यही चीज़ आपको यहाँ पर भी लिख देना है जिसे ए बिलिए या ऐसे करके ए भी लिख दिए आप देखिए पहले क्या है क्लोईट है बंद है पहले क्या है बंद है न तो बंद तो करना क्या है कि यहां पर नब गिधर रहेगा उधर अभीक्वत्व डेक्वाल्टू लगा दिये बंद हो गया अब आप यहा तब तो नहीं समझेो अगर नहीं सम्झेव अगजाम पर लेंगे यहां पहला है एक्जाम्पल सтесь पहला एक्जाम्पल है और पंक कर पिन हो एदूकर जिए है एक कामण क्या है एक है तो एक या सत्वान पर डखेंगे फि listening आप देखो करना क्या है एक और पांच है इनको लिखना है तो इकल टू यानि यह से चलेगा इकल्टू लगा रहे तो यह कभी सम्मिलित होगा यानि जिदर equal to लगा रहे संख्याँ वह अभी समिलिस होगा तो X का जो मान होगा एक होगा, दो होगा तीन होगा, चार होगा पंच भी होगा कुमेट करके बताओ, नहीं होगा क्योंकि X का मान 5 से क्या है? छोट है, तो बरका मुझ जिदर संख्याँ वह बड़ा तो 5 नहीं होगा, यहीं तो कुवा दूसरा एक गाम पर लेते हैं जैसे 6 ले लिए और उसके बार 10 ले लिए तो देखिए कुलोजट की दर है? 6 के तरब तो 6 से शुरू होगा यानि कुलोजट जिदर रहेगा तो उस संख्याँ को भी सम्मिलित करेगा 6 हो गया, 7 हो गया 8 हो गया 9 हो गया, लेकिन 10 के तरब क्या? उपन है ना 10 से छोटे न लेंगे, तो संख्याँ कहां तक रेगा? 9 या तक यानि 10 को सम्मिलित नहीं करना है हाँ, बरी कुष्ट रहा था न, फ्लोज रहा था तो हम 10 को भी लेते यह हो गया अब देखिए, इनफो नम्मर लाइन पर हम कैसे रखेंगे? नम्मर लाइन पर हम कैसे सजाएंगे? तो देखिए, संख्याँ रेखा यहाँ पर लिख दीजिए आप लोग कांपी पर उतारते जाओ ऐसे कर दिए, एक संख्याँ रेखा खीज देना है इंटर्वल है, इंटर्वल भी ले लेना है ऐसे कर दिए, यह हो गया, भी हो गया अब यहाँ पर देखिए, पहले क्या है? क्लोइड है, यानि पहले क्या है? बंद है तो पहला अंतराल जो होगा, वह आपको बंद कर देना है यह जो अंतराल है, इनको हम क्या करेंगे, बंद कर देंगे अब दूसरा खुला है, तो खुला रहेगा यही संख्या रेखा पर हमने दर्सा दिया अब A से B के बीच में संख्या है, यह से ले करके अब आपने इसके तीसरे परकार को भी देख लिया, अब हम चोथे परकार को देखते हैं, अब क्या होगा, उल्टा के अब लेकना है Open, Close, open-closed, open-closed, open-closed का हिंदी क्या होता है, खुला, open मतलब क्या होगे या खुला खुला, अब Closed मतलब क्या होगे या, बंद, तो ऐसे लिख देना है, बंद, अब इनका परिभास आज दानिए तो देखिए open closed interval, तो बंद अंत्राट, हिंदि क्या हुआ इसका खुला बंद अंत्राट, open मतलब खुला, closed मतलब बंद अब इस से तो देखिए पहले क्या है, open open का मतलब हो गया है, छोटी context open मतलब छोटी अप्य दे दिए अब देखिए बंद है तो यहां पर आप वी देंगे तो बंद के तरब बरी कोष्ट या छोटी कोष्ट कों क्या करते हैं ऐसे वी लिखते हैं यानि बरी कोष्ट को उल्टा देते हैं तो छोटी कोष्ट हो जाता है पुलड़ देते हैं अब देखिए इधरवाजा है इखुला तो दरवाजा को खोल दिये तो खुला इसलिए इसे इनको लिखते हैं से सुचीत किया जाता है जो नेवन परकार परिवासित होता है कोई से परिभासित होता है उंगी नहीं लेना है कलास में देखो तो यहाँ पर जो है यह चीज लिक दिजिए A, B वो गया? अब देखिए पहले खुला है पहले क्या है? खुला है तो खुला में इक्वल्टू नहीं लगाना है बंद में इक्वल्टू लगाना है तो बाद में बंद है तो पहले क्वला करना है बाद में बंद है तो बंद कर दिए अब इनके एक्जाम्पल को समझे अब लग कॉपी पर नोट जरूर करते जाएए एक्जाम्पल पहला अब देखिए पहला एक्जामपर तो यहाँ पर हम लेते हैं 1, 5 अब देखिए 1 X लिखिए 1 लिखिए A, A का मान 1 है तो 1 अब यह चीन है इनको पढ़ेंगे कैसे X का जुमान है A से बड़ा है लेकिन B से छोटा है बड़ा बड़ा है अब यहाँ पर आपको यह जो चीन है वही देना है X अब देखिए यह लेस इक्वल टो है लेस इक्वल टो X लेस इक्वल टो अब B के स्थम पर क्या है 5 तो 5 पर लग देना है अब इसको कैसे लिखेंगे देखिए X का जुमान है यह एक से क्या है बड़ा है एक से बड़ा क्या होता है दो अब 5 से छोटा यह बड़ा बड़ा है तो लगातर संख्यों के लिखें 2, 3, 4, 5 तो जिदर इक्वल टो लगा देगा उदर उस संख्यों को भी समिलित कर लेंगे दूसरा एक्जाम्पम जैसे 6 और हम 9 ही ले लिए है तो देखिए तो 6 इधर क्या है ओपेंड है तो 6 से बड़ा इधर ओपेंड हैगा ना अगर शुरुवात में तो उनसे ज़्यादा एक बड़ा के लेंगे अगर अंत में यह बाद में देखिए शुरुवात में रहे तो इससे एक ज़्यादा करके लेंगे ओपेंड रेक अतर तो 6 है तो यहाँ परम्चा लेंगे 7 लेंगे 8 लेंगे आप देखिए 9 लेंगे की ने लेंगे देखिए खिलोजड है किसलिए 9 भी लेंगे इसका एक ज़्याद फल हो गया अब हम संखियाँ रेका पर तो इसे संखिया रेका पर केसे दरशाएंगे तो ऐसे एक रेका कीश दिया दूगो इंटर्फल है दूगो दे दिए इंटर्फल यह दिए अब यहाँ पर समझ यह क्या कोड़ा है खुला बंद, तो पहले खुला है, बाद में बंद है, तो बंद कर दीजिए, अंतराल को गैप को यह भर दीजिए, यह हो गया, यह क्या हो गया, भी हो गया, तो फैनले आप लोग समझ चुके हैं, कि अंतराल क्या होता है, अंतराल क्या होता है,